कि अगर आप अपने बारे में खुद कम सोचते हैं, आप अपने आप को क्या समझते हैं ये कम सोचते हैं, लेकिन जो दूसरे आपको कह रहे हैं उन कमेंट्स के ऊपर में अपने प्रति ज़्यादा सोचते हैं, तो डाउटफुल है कि आपका जो कॉन्फिडेंस है वो बढ़ेगा।
हम्म। हम्म।
क्योंकि कोई भी एक व्यक्ति है वो सबको अच्छा तो नहीं लग सकता।
बिल्कुल।
माँ ये कहेंगी, पिताजी ये कहेंगे, फ्रेंड्स ये कहेंगे, टीचर्स ये कहेंगे। तो बहुत ज़रूरी है हर एक के जीवन में ये एक्सरसाइज, ये तैयारी।
जी।
अभी जैसे आपने इंटरव्यू लेने के लिए यहाँ पर बुलाया तो आपने कहा कि पहले थोड़ा सा देख लीजिए सब ठीक हो, फेस ठीक हो, ड्रेस ठीक हो, तभी बातचीत करके बैठेंगे, फिर कैमरे के सामने आएंगे।
बिल्कुल।
तो ऐसे ही फील्ड में आने के लिए जब हम सुबह घर से निकलते हैं, काम करते हैं, तो उसमें आने के लिए मन की तैयारी चाहिए, मैं कौन।
हम्म।
तो अगर उस समय मुझे याद आ रहा है दादी जी ने कहा था तुम तो नालायक हो, अब वो नालायक हो तो कितना ऐसा शब्द याद आएगा तो क्या कॉन्फिडेंस आएगा, काम कैसे करूँगा।
बिल्कुल।
तो मैं कौन हूँ, अगर मैं ये सुबह से ही अपनी पॉजिटिव थॉट्स कि मैं एक आत्मा हूँ, शक्तिशाली इंसान हूँ, अच्छा इंसान हूँ, भगवान का बच्चा हूँ और सबके प्रति आ, मेरी शुभ भावना है, मैं इंडिया का एक बहुत बढ़िया सिटीज़न हूँ, ऐसी ऐसी अच्छी बातें सुबह से अपने को फीड करें तो उस दिन के लिए खुराक मिल जाती है।
जी। ओके।
तो और कई बार ऐसा भी होता है, कई लोग अपने पर स्टैंप लगा लेते हैं कि मेरे पास तो कॉन्फिडेंस नहीं है, क्योंकि दूसरों को देखते हैं ना बड़े-बड़े काम कर रहे हैं।
हम्म।
लेकिन ये नहीं है कि बड़े-बड़े काम करने वालों के पास वो पहले ही एक ऊंट जैसा स्टॉक था कि बहुत बड़ा उन्होंने वो ऊपर से कोई कॉन्फिडेंस लेके आए थे। It's on regular basis. अगर आप रोज़ ये डोज दे देते हैं अपने को अच्छी, अपने बारे में अच्छी फीलिंग्स की, तो वो जो आपकी सातों दिन की गाड़ी जो है वो अच्छी चलती है, कहीं रुकती नहीं है और लगता है ये व्यक्ति तो काफ़ी कमाल का है, होशियार है।
जी। जी। Very nice. जी।
और दूसरी बात है कि जो टाइम टेबल है, आजकल का टाइम टेबल देखिए कब उठते हैं। अगर आपका काम शुरू होना है 8 बजे से, खाना बनाना है, सफाई करनी है, जॉब पे जाना है, अब 7:30 आप उठे या 7 उठे तो आप क्या करोगे? तैयार होके फिजिकली आप अपने को सेट करके शुरू करेंगे।
हम्म।
लेकिन अगर देखा जाए तो शरीर से काम कराने वाला कौन है?
हाथ चल रहे हैं, मुख चल रहा है, पैर चल रहे हैं, लेकिन आप कहते हैं मैं चला रहा हूँ, तो वो मैं कौन है?
हम्म। हम्म।
तो वो जो मैं आत्मा हूँ, it's like driver in the body. तो गाड़ी को तो तैयार करा दिया, उसमें पेट्रोल डाल दिया, उसकी सफाई कर दी, बहुत अच्छी लग रही है, चमक रही है गाड़ी, और ड्राइवर तो बेचारा सो रहा है या वो फ्रेश ही नहीं हुआ है, उसने कॉम भी नहीं किया है, और कोई वो खिड़की से ड्राइवर को देखेगा तो डर जाएगा, इतनी चमकती हुई गाड़ी में सोता हुआ ड्राइवर तो घबरा जाएगा, तो फिर गाड़ी चलेगी कैसे?
हम्म। करेक्ट। हाँ।
तो सारे दिन की जो गाड़ी है वो, वो टिप्सी टॉवरी नहीं चले, सीधी चले।
जी।
हमें कम से कम, कम से कम कह रहे हैं, वैसे तो अच्छा है और ज़्यादा समय, लेकिन कम से कम आधा घंटा अपने उस टाइम टेबल में आत्मचिंतन के लिए रखना चाहिए, जिसको हम मेडिटेशन कहते हैं।
ओके। Okay.
It simply means that you just get up, you just get up और बड़ी शांति से वो फील करो अपने आप को कि मैं कौन हूँ।
हम्म।
और जिन लोगों से भी मुझे आज एक्सपेक्टेड है मिलना या काम करना, उनको भी फील करो
ओके।
इन एडवांस, क्योंकि अगर मैं वो जो विजन है उनके साथ मीटिंग का अंदर में वो ड्रॉ नहीं करता हूँ, क्रिएट नहीं करता हूँ, तो ये जैसे कि मैं बाहर की जो लाइफ की कैनवस है उसमें जा कर के तैयार नहीं हूँ ना। पहले मेरा अंदर वो विजन हो, ड्रॉ होना चाहिए।
ट्रू।
उसके बाद जब मैं आपसे मिलने आई तो मुझे पता है कि हाँ, मैं आज दिन सुबह से ही मैंने आपसे बातें करनी शुरू कर दी थी।
हम्म।
तो जिनसे हमें मिलना है उनके बारे में अच्छा सोचना, जो काम हमें करना है उसके बारे में अच्छा सोचना, लेकिन उससे भी पहले अपने बारे में बड़ा पीसफुल एक्सपीरियंस लेना, फिर उसके बाद में हमको बाहर आना है। क्यों? क्योंकि आप व्यक्ति हैं, तो व्यक्ति माना परिस्थिति, जो भी व्यक्ति है कुछ तो बोलेगा, कुछ तो करेगा, तो उससे कुछ तो क्रिएट होगा, तो उसको कहते हैं सर्कमस्टेंस।
अच्छा। हम्म।
तो एक आप हैं, एक दूसरा है, एक तीसरा है, तो ये सर्कमस्टेंस की जो वेव्स हैं वो क्रिएट होती जाती हैं। अब मैं उनमें जंप होने से पहले तैयारी नहीं हूँ, तो ड्राउन, डूबेंगे।
हम्म। डूबेंगे बिल्कुल।
तो ये जो मेडिटेशन है आधा घंटा, ये व्यक्तियों और परिस्थितियों के सागर में, संसार सागर में छलांग लगाने के लिए एक बहुत अच्छी तैयारी है और हमेशा इससे फ़ायदा होता है।
हम्म।
अब मैं नहीं समझती ये जो ज़िंदगी बने आसान की जो बात है, इसका मतलब ये हो सकता है कि आपको समस्या नहीं आएगी, आपको प्रॉब्लम नहीं आएगी, आपको बीमारी नहीं आएगी।
हम्म।
आएगी। आएगी क्योंकि वातावरण ऐसा है और डिमांडिंग है सिचुएशन, काम नहीं करेंगे आप तो कहाँ जाएँगे?
बिल्कुल।
तो लेकिन तैयारी करके आएँगे so you will be an expert.
Correct.
और अगर तैयारी नहीं करेंगे तो मार खानी पड़ेगी समस्याओं की, फिर मुश्किल लगेगा ना।
<chuckles> जी, जी।
जी।